करनाचक के मुख्यमंत्री सिधरमया को बड़ा जटका लगा है जमीन घोटाले में सिधरमया पर केस चलेगा ये इस वक्त की बड़ी खबर करनाचक के मुख्यमंत्री सिधरमया को बड़ा जटका लगा है जमीन घोटाले में सिधरमया पर केस चलेगा मुड़ा से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है, जिसमें सवालों के घिरे में करनाचक के मुख्य मंतरी सिद्धर अमया, जिसको लेकर करनाचक की सियासت जोड़दार तरीके से गर्माई हुई, हाला कि सिद्धर अमया की तरफ से पहले ही कह दिया गया था, जमीन घुटाले मामले में सिध्धरमया पर केस चलेगा ये तस्वीर साफ हो गई है जमीन घुटाले में सिध्धरमया पर केस चलेगा हाई कोट से सिध्धरमया को राहत नहीं मिली है एक बर फिर से आपको बता दूँ कि मुड़ा से जुड़ा हुआ ये पूरा का पूरा मामला जिसमें अदालत का दर्वाजा से धरमया करनाचा के जो मुखे मंत्री है उनकी तरफ से खटखटाया गया था दबाव उन पर जोरदार था कि वो इस्तीफा दे दें हाला कि वो इस्तीफा नहीं देंगे इस बात को लेकर वो अड़ गए थे और अब हाई कोर्ट से जस तरीके की रहत की वो उम्मीद कर रहे थे वो मिली नहीं बलकि उल्टा जटका सिधरमया को लगा है हाई कोर्ट से सीड़ा आपको लेकर चलेंगे हमारे साथ हमारे सेवगी आशीश इस समय मौझूद है जरा जानते हैं आशीश से इस खबर का करनाचा के सियासत पर असर क्या होगा आशीश मुडा सिधरमया को जञारी रहे गा मुझुमंतरी करना के सलाव किस चलेगा मामलया चलेगा इस मुडा स्काइम में कि करनाटन शीफ मिनिस्टर की पत्मी के नाम पर जमीन आवंटन हुआ जमीन आवंटन में अनिमित्ता बढ़ती गई यह जो मुड़ा है मैसूर अर्बन डेवलपेंट थार्टी के द्वारा पुरू की पुराना मामला है लेकिन एक RTI एक्टिविस्ट ने गवर्नर गैलोध गवर्नर करनाटक ने सिधर मैया खिलाफ प्रोसिकूशन सैंक्षन किया उनके खिलाफ कारवाई चलाने की इजाज़त दी उसके खिलाफ सिधर मैया मुख्यमंत्री हाई कोट पहुंचे थे और हाई कोट ने आप कहा है कि नहीं प्रोसिकूशन जो अप्रूवल है गवर्नर हाउस की तरफ से वो सही है और उनके उपर कारवाई चलाई जाने काई मात्वपूर्ण यह हो जाता है कि यह मामला जब सामने आये था उस पक जस तरीके का इस्तीफे का दबाव सिधर मैया पर बना था जिसको लेकर सिधर मैया डड़ गए थे कि वो इस्तीफा बिलकुल नहीं देंगे अब कि एक बार फिर से वही इस्तीफे की मांग वाली जो म वर्नर हाउस की तरफ से दिया गया, तब से कॉंग्रेस के अंदर, करनाटक कॉंग्रेस के अंदर बाद बार आवाज उठते रहे, स्तिफे को लेकर, सीम के कुर्सी को लेकर, चाहे वो डीके शुकुमार जो उपमुखी मंत्री हैं, उनको माना जाता है एक दूसरा खेमा, दरमया के समर्थों को की तरफ से, उनके मंत्रियों को तरफ से ये कागे, कुर्सी खाली नहीं है, तो कोई सवाल ही नहीं है किसी नए चेहरे को सामने आने का, इस बीच राहूल गांधी अमेरिका में होते हैं, डिप्टी चीफ पिनिस्टर डीके शुकमार वो भी अमेरिका जाते हैं, वहां उनकी राहूल गांधी से मुलाकात होती है, और उस मुलाकात के बाद एक इंट्रेस्टिंग लाइन डिके शुकमार बोलते हैं, कि उनकी और राहूल गांधी उनके नेता है, उनके बीच में क्या बात हुई, ये मीडिया को बताने की जरूरत नहीं है, पीच में कैसे कुर्सी को लेकर जंग छिड़ती है, वो देखने वाली बात होगी, हाला कि अभी तो मौझूदा जो हमारे सोसेस कॉंग्रेस में है, उनका कहना है कि अभी चेहरा सियम सिधरमया के कुर्सी के ओपर कोई खतरा नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में कैसे रा जानकार हैं इसको लेकर वो क्या जानकारी दे रहे हैं? मुझे बताएगे कि मैसूर अर्बन डिवेलपमेंट अथॉर्टी वाली जमीन का मामला जो पत्नी को देने के आरोप सिधरमया पर लगे हैं, इसमें अपने बचाफ के लिए दलीले अदालत के सामने क्या सिधरमया के पक्ष की तरफ से रखी गई? ये बताएगे ज़रा कि दिके अचीद के सिधरमया का हमेशा कहना है कि ये जो आवंटन है, इसे जो नहीं हुआ, उनके अलाबा कई ऐसे लोग थे, 50 से जादा ऐसी लोग हैं जिनको इज़रमया कहना है कि नियमों को पूरी तरीके से समझ कर रखा गया, आरोप ये है कि इनकी जो जमीन जिसका अ अशुर अरबन्द revert NGO30 न ही किया था उसकी कीमत और उसकी क्वालिटी के हिसाब से बहुत ही कीमती या भेश्ट कीमती जमीन सिधरमया के परिवार को उनके पत्नी के नाम पर अलॉटमेंट मुढा ने किया लेकिन सिधरमया बार-बार कहते हैं कि उनके जमीन का अधिगरहन हुआ ना सिर्फ उनकी जमीन के अधिगरहन के बदले मुडा ने जमीन का अवंटन किया बलकि अन्य लोगों की जमीन के अवंटन के बदले भी मुडा ने अवंटन किया जमीनों का तो सिर्फ उनका एक अकेला मामला नहीं है और पूरे नियम कानू की प्रक्रिया पूरी की गई थे मुड़ा के द्वारा और उसके बाद यह आवंटन हुआ है उनका यह भी कहना है कि जिस समय यह पूरा मामला हो समय वह मुख्यमंत्री नहीं थे तो जाहर तोर पे उन्हों किस तरीके से इंफ्लूएंस नहीं कर सकते तीसरा बचाव उनका यह सिद्धर मैया करनाटक हाई कोट पहुंचे थे और उनके विरोध में जो दलीले रखी गई जिसको अदालत ने माना है जिसके बाद केस चलाने की इजाजत मिली है सिद्धर मैया के खलाब उनके बारे में भी ज़रा बताएए तीके दलील तो सिद्धर मैया अपने बचाव में दी लेकिन जो RTI एक्टिविस्ट है जिनके जो मैसूर के RTI एक्टिविस्ट है जिनके प्रेटीशन के उपर गवर्णर एप्रोसिकेशन सैंक्शन किया उन्होंने साफ तर पे काया कि इसमें कहीं ने कहीं गरबर जाला हु दुरूपियोग की वज़े से उनके परीवार को जवीन आवंटन हुआ, ये उनकी आवपर अलियशन है, जाच का विशय है, जाच होगी, अब जाच का रास्ता साफ हो गया है, जाच के बाद ये तैह होगा कि क्या आवंटन में वाक़ई में घोटाला हुआ था, लेकिन य नीरज के पास ही लेकर चलते हैं दर्शकों को नीरज जरह शानवाज उसेन साब से समझे कि ये जो सिध्धरमया के खिलाफ केस चलाने की इजाज़त हाई कोट में दी है अब इस पर बीज़पी का रियाक्शन बिल्कुल मैं आप से बात करता हूँ सहनवाज भाई से सहनवाज जी हाई कोट ने एक और दिया है कि अब सिध्धरमया पर केस चलाया जा सकता है क्योंकि वो हाई कोट गया थे और रोक की मांगी थी कि मुख्यमंत्री पर केस नहीं चलाया जा सकता लेकिन हाई कोट ने साफ क कि कोई भी अपराद है उस मामले में किसी के खिलाब भी केश चलाया जा सकता और सिध्धरमया के खिलाब केश चलाने की इजाज़त हाई कोट ने दे दिये कब तक खेर मनाएंगे सिध्धरमया अब तो हाई कोट में भी वो गए थे बचाओ के लिए फैसला आ गया है और इसमें पूरी तरह उनकी संलिपता थी उसको संग्यान लेकर ही फैसला आया है चलेगा मुकदमा अब नेतिक अधिकाड़ी नहीं उनको सत्ता में रहने का करनाटक के मुख्यमंतरी हैं लेंड स्कैम में उनका नाम आ रहा है और केवल उनी का नहीं कई और ऐसे मसले हैं जिनमें खड़गे के उपर भाजपाने आरोप लगाया कि खड़गे के परिवार के नाम पर कई जमीने हैं तो क्या आपको लगता है कॉंग्रेस की सरकार के द है इसकी चर्चा गाउं गाउं में हर जगा है और इस मामले को लेकर वो हाई कोट गये थे वहां से राहत मिली नहीं है अब उनको सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं तो रास्ते खुले हैं डबल में जा सकते हैं सुप्रीम कोट आ सकते हैं नहीं वो रास्ते तो बहुत सारे खुले रहते हैं रास्ते तो अर्विन केजरिवाल के लिए भी खुले हुए थे और एक अदालत से दूसरी अदालत जा रहे थे लेकिन एक नैतिकता के आधार पर क्य उनको सत्ता में रहने का कोई अधिकार है भारती जनता पार्टी इस मसले को किस रूप में ले जाएगी क्या जनता के बीच में आप लोग जाएंगे जनता के बीच में प्रदर्शन करेंगे धरना देंगे क्योंकि अब तो मामला कोर्ट में चला गया पुलिस के पास investigation चली गई वो तो अलग विशे हो गया लेकि पुलिटिकली भारतियंता पार्टी से किस रूप मिलेगी हम लोग शुरू से इसको कह रहे थे कि जो मोडा scam हुआ है इसको लेकर जाच की बात हम कर रहे थे और हमने ही इसका पुरा दबाव बनाया था कि इस scam में ये शामिल है और आप तो बात आ गई है वो हाई कोट गये थे अब हाई कोट से उनको जटका मिला है अब उनको इसको सुईकार करना होगा और सत्ता में रहने का आपको उनका कोई अधिकार बचा नहीं है नीरज मेरी तरफ से सवाल पूछ लिजे सीधे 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 इस्तिफ़े की मांग करेंगे सिधरम बैया से शानवाज बाई से पूछिए ज़रा सानवाज बाई रोमाना हमारी जो सीनियर एंकर हों कह रहे हैं कि क्या आप लोग सीधे तोर पर सिद्रमिया का इस्तीफा मांगेंगे क्यों नहीं उनको तो एक मिनिट भी नहीं रहना चाहिए उनको सरकार में रहने का कोई अधिकार नहीं है ये करीब तीन हजार करोर का ये मामला है मोडा स्कैम करनाटक का सबसे जोलंत मुद्दा है और इसमें उस सरकार को रहने का कोई अधिकार नहीं है और एक ही स्कैम नहीं है कई स्कैम है स्कैम पर स्कैम यही तो कांग्रेस की पहचान है जब सेंट्रल में थे तो लूट की छूट मिली हुई थी अजब स्टेट में कहीं हुकोमत मिल जाती है तो वहाँ भी लूट की छूट ले लेते हैं सामने आया तब से बीजेपी जेडियेस के जो गटबंदन है करनाटक में वो इस मामले पर अग्रेसिव रही है यहां तक की बैंगलोर से लेकर उन्होंने मैसूर तक की पद्यात्रा भी निकाली थे जुलाई के मैने में उस पद्यात्रा में का मकसद यही था कि सरकार पर दव के सीधी सनलिपता है इसलिए सीएम के मुख्यमा के कुर्सी से उनको इस्तिफा देना चाहिए अब जाहिर तर पर हाई कोट का फैसला आया है तो यह मांग और जूर पकड़ीगी बहुत शुक्रे आपका शीश से तमाम चानकारी के लिए तो कुल मिलाकर मुश्किले यहां स करनाटा का के मुख्यमांतरी से धरमया के लिए बढ़ती हुई हाई कोट ने उनके खिलाब केस चलाने की इजाज़त दे दी है हाला कि अभी कानूनी विकल्ब से धरमया के पास बाकि